समस्ते सब लाए आज आज फेरी यो टानाया वीडियो लिये रहाएको छहम्ँ यो चाए ओर्थमेटिक कछा 9 और्थमेटिक युनिट 3 कोमिशन रो टेग्स समधिर हैको छह यो यो निट 3 मा चाही कोमीशन र स्मधिरी रह को छा अब यो कंशन र साथ य। अगाड़ी को वीडियो जुनेट्री कछा 9-10 ज्रेंगल तेस्कोर टाइप्स रा सर्कल अरुको बारे मा यह गंदा आगाडी आई सेके कोच्छा जस्कोर लिंक दिस्क्रिक्शन बॉक्स मा दिए कोच्छा त्यां बाटता दाए अरू यहना सब्ने उने चा यह ताई नया नया वीडियो अरू यहना को लागी तेमा यहले बिजनेस सर्विस सच आज बाइंग, सेलिंग, गोड्स, प्रोपर्टी और कोलेक्शन आफ मोनी इट मेंज कोमिशन बनना ले आमें के बुच्छो बन्दा खेरी कुने पनी कीन बेस गर्दा खेरी बिचेस गर्दा रियाल स्टेट को कुरा उनो सक्छा तेसको साथ साथ अन सर्विस समान रुबनी कीन बेस गर्दा खेरी अधा पनी प्रपर्टी शेलिंग गर्दा अधा बाइंग गर्दा खेरी यो बीच मां काम गर्ने योटा ब्रोकर उन्चन दलाल उन्चन यो दलाल ने पाउनी इमांट नेकियो कोमिशन और कोमिशन को अब डिफिनिशन करी सक में में बड לת अप्र वांके गएंप कोमिशन का यहुटाँ आव़ इग्जाम्पल को रूपमहा याहां है रह गौमिशन कमिशन अव हाउसंपॉर्ट सेल यो गर्पिक्रि मा राखेगे ज्या न फ़को पैउक ह मर्ष संथ ले चने घण किन्ने मान्छे र वेचनी मान्देपू पर्थीक्स भेडगाट ना हुना पणी सब्सक्षा क्याडिक्ट भेडगाट गया वनेns पजी द यूब्रोकर्लाइग कमिशन पदाई हुदाईना तरब प्राय गर बेचनी अजमा कुने पनी एस तो रियल एस्टेट हरू बेचनी तुन जाएं ब्रोकर मार्फत नहीं नहीं उन्छ यो किन्नी र बेचनी मांचे भीच को आपसी समझदारी मैं ब्रोकर लाई के ही परसेंटेज दिये र एसपची गर बिक्री र किन्नी काम नह अब येसको लागे यांके आयोत ये जना ब्रोकर आयम लैंड ब्रोकर एजेंट अब घर विक्री गर ने र एजेंट को आपसी समझदी उने हूंच कि यो घर विक्री भाई सके पस्याद, घर विक्री गर दिये पस्याद 15% कोमिशन लीने अथवा दिने, येस समबंदी अब दुवे जना को हाथ मिलाउने र योटा एग्रिमेंट हुने हूंच, अब कोमिशन कती छता 3% और थात, यो घर विक्री भाई सके पस्याद, 3% ब्रोकर ले पाउने र अरू बाकी रहाएको एमांट आउस अनर ले पाउने हूंच, अब दुवे जना को समथी भाई सके पस्याद, घर के वाई विक्री भाई सके पस्याद, ब्रोकर ले क्ये पाउने हूंच, अब ब्रोक percent, commission percent of SP, okay, commission percent, commission percent means commission amount, commission के मा पाउने हो, विक्री गरे बावर SP मा, so commission amount upon SP into 100 percent, commission percentage, okay, now, first look question, what is the commission amount and how much amount got the owner after sold the house, house owner ले यो एक लाख मा गर्विक्री गर्न लाई प्राइस राखे कोच, अब किस्मा यो एक लाख मा गर्विक्री बाईशगे पस्या, 3 percent commission चाहे, वो करले पाउने चा, अब के के दिये गोचा, house को SP, commission percent, 3 percent, commission amount कती होँच, रहा house owner ले कती पाउने हो, एसको लागे अगी नहीं, आमी फरुमुला एरेगा थे हो, commission amount, commission percent of SP, commission percent 3 percent 1 लाख मा शेलिंग बाये गोच, अब 3 percent, 3,000 house, अब house owner ले कती पाउने होता, 1 लाख price राखे गोच, SP, यसमा 3,000 commission बाईशगे, अब house owner ले 97,000 मत्रे पाउने हो, यो question मा commission amount निकाले, येश पाची house owner ले commission amount घटा आये पाची, बाकी रहे को amount हो, यो amount मत्रे पाउने हो, अब और को question हो, यो question मा क्ये बने को छा, बने, कुने-पनी गर को, अब, SP, 8,75,000 का राखे को छा, तर, भेजने house owner लेके बने मन्दा केरी, ती मिले 8,75,000 बन्दा कम मा तर भेजने पाउन दैनो, येथी fixed 8,75,000 मा भेजे बने 3% commission पाउन छा, येथी यो बन्दा additional, ती मिले किन्ने बेक्ती लाई, केही convince गरेर, येथी यो बन्दा body amount मा घर भीक्री गर्न पाए होगा ठे, ती मिले जक्ती body amount पाईर गर्छो, येशको चाही 4% commission पाउन, अब, येस question बाटा, आमिले total commission amount कती युन छा, और house owner ले कती पाउने क्योर मिकान, येश्मा केके दिये गोचा, fixed price, घर भीक्री गर्ने house owner ले, ये बाए बन्दा खेरे, एत्ती मैं selling गरे बने, 3% मात्री commission पाउने, ये बन्दा body जती मा बिब्री गरे बने, चो traditional amount को 4% commission पाउन, total commission amount house owner ले कती पाउने, अब, commission amount को लागेता अगीने याँ जुईटा रेट थिए बोचा, कीने बन्दा खेरे, house owner को दांत चुटे थियो, तर रो कर ले थियो गन्दा body मा बेचे को छा, house owner ले राखे को rate को 3% पाउने हो, रा additional amount कती चा, 10,40,000 बाटर 8,75,000 subject गरे कची आउने additional amount हो, जिसको चाई 4% commission पाउने होंचा, okay, so 3% of this much amount and 4% of additional amount, it will give 32,850,000 पाउने हो, तुई तै commission amount जोडे पाउने, अब, यही commission amount चाई बिक्री बाएको गर कती में बिक्री बाएको चा, 10,40,000 बाटर 10,40,000 बाटर यह commission amount, अब्टेक्ट कर दिये काची उसले पाउने amount आउन साई, ने को सा total amount received by owner of land, land sale by 10,40,000 बाटर यह commission जोडे रकती पाई हो, 32,850 अब यह सब्टेक्ट कर यह पाची house owner ने रिसीब करने हो, अब कोईचन एरो, question number 3 मैं के बने हो चा, अब कोम्पनी ले, कोम्पनी मैं काम गाणे employer लाइ, कोम्पनी ले bonus दिने हो चा, जुन bonus यह दिये काच 3%, यह सिले के दिये काच बने हो गेरी, employee को fixed monthly sale is 17,400 अब कोम्पनी ले योटा करेक्टेडिया की राखे बने हो गेरी, बढ़ ही एमाउंट को selling भायोगाने जत्ती additional amount हो चा, 30 बहाटा चाएं, 3% कोमिशन पाऊच, अचले employee, काम गाणे employee, यह समा आपके के दिये काच, employee को monthly sale भायोगो, कोमिशन 3% चा, यो commission free amount 7,000,000, commission free sales 7,000,000, काच, 7,000,000 सम्मा को income अर्थाएं, sale भायोगाने commission न पाऊणी, त्यो बन्दा बढ़ ही भायोगो amount मा commission पाऊणी, अने पची commission पाऊणी amount कती होता, additional sale amount कती भायो, the total sale amount 12,000,000, commission free sales 7,000, case matter software गड़े पची 5,000,000 आउने, 5,50,000 को चाई commission पाऊणी, कती पर्षेंट ले 3% ले, commission amount बने भी दे गई, commission percent of sale, so 3% अब निकाले बची, इसको कती होंच 16,500, अब कोमिशन 16,500, इसको monthly salary 17,400, चादे चियो, अनि दुईटे एड गड़े बजी, त्यो employee को income आऊँछ, 33,900, calculate गड़न याँवाट आँछ, okay, यो question अरू, ठाके त्यो, united math र, केदान्ताको math को, questions अंग मिल्ले च, question number, अगाड़ी बजाड़ी उनना शाल च, okay, now next question, अब एरो, या question number 4, question number 4 मा के बन्ये को च बन्दा गड़े, अब यो योटा company ड़ेको च, company मा एक बन्दा body employee ले काम गड़ी ड़ेको बन्च, company को मालिक ले अथवा management team ले ही decide गड़ेको बन्च, company मा काम गड़ी ड़ेको employee मा योटा जागुरुकता आउस, योटा split आउस, run-lari काम गड़ोष, monobal borrows, च च च को लागे, यह bonus distribute गड़ेको, company को managing team अथवा company को मालिक ले, company मा वा एको total profit नही bonus बार दिन च बन्ने योटा decide गड़ेर, जस्तो अब यो company मा के चा 20% bonus distribute गड़ने, 30 जना employee, 30 जना employee, अब यह question मा के के दियेगो छा था, अब यहाँ दियेगो छा, company को net profit 24 लाग, 24 लाग चाये, company को net profit गड़ाएगो छा, 30% bonus distribute गड़ने 30 जना, योटा employee ले कथी पावने हो, total bonus amount अब यह company को profit 24 लाग, 20% bonus distribute गड़ने, 20% of 24 लाग गड़ने, 4,80,000 अब यह calculate गड़ाएगो छा, अब यह total bonus amount यह, कती जना employee चाहा काम गड़ी दाया गड़ाएगो छा, 30 employees, total bonus amount 4,80,000 अनी number of employee 30, so each employee get bonus amount for each employee बने गड़ी, total bonus amount 4,80,000 and number of employee 30 गड़ाएगो L.I.D. गड़ाएगो गड़ाएगो यह 16,000 योटा employee ले क्ये पाउने चाह 16,000 जब की company को profit 24 लाग चा 10%, 20% bonus distribute गड़ाएगो अब यह को और को question मा क्ये बनेगो चाहुने Each employee ले 16,000 पायो अब यह bonus percent 20%, 20%, 30 percentage bonus increase गड़ाएगो यह 16,000 प्रतेख employee ले पायोच यह 20,000 होच अब यह को लागी मिले यह hints दिएगोचु यह bonus percent यह bonus percentage X सपोज गड़ाएगो अब यह total bonus amount X कोई रूप मा अउने उन्च अनी अब यह total bonus amount यह आयो X को रूप मा उन्च त्यो राख देव number of employee 30 ठीक्सा each employee get 20,000 equation solve you will get in the same way next question मा यहा करने को छा what should be the profit of the company so that it can provide 20,000 to each employee at 20% bonus अब बोनस percentage increase न गरने प्रत्यक employee ले पाउने 20,000 नहीं हो अब बोनस परसेंट पनी 20% नहीं हो अब यह नेट प्रोफित को ठाऊ मा X गर दाऊंच अगीव यह सकेंड नमबर मा यहा बोनस मा एक्स गरेका थियो अब यह बोनस 20 नी राखने यह नेट प्रोफित लाई चाहें किया गरदू Y सपोज गरेर यह क्याल्कुलेट गरो यह Y को रुक मा आऊने आऊंच यहा each employee को 20,000 वाईगो अनि यहा जुन value Y को रुक मा आऊगो शत्यो टोटल पोनस एमाउंट मा बयो अनि number of employee तो यहा 30 जाना चदाई चाह यह 30 वाईगो अनि यह स्लाइक क्याल्कुलेट गरो यह चाहें कॉंपनी को net profit कती increase गर्ने बन्ने बारे आऊच यह जुन आऊनेओ त्येस बाट यह पुरानो गटाई दिये बाची net increase कती गर्नेओ त्यों आऊच दोश्रो नंबर question मा जुन यह परसेंट आयको उन्च यह स्मा एक्स को ब्यालू यह जाई त्येस्ट बाट 20% गटाई दिये बाची increase कती गर्नेओ ओके आज यह वीडियो आवा यह ती नहीं हो आवा इस्ती नया नया अपडेट अरू पाउना को लागी तमाहें अभूले चैनल लाइ सब्सक्राइब गर्नू पार्यो अनी आवा आवनी नया वीडियो अरू तमाहें को इन बोक्समा आवनच अर्ज दन्यवाद लोग आवा नया अपडेट अरू हेरना को लागी सब्सक्राइब गर्नूस मौन पोल्यो वीडियो वनी लाइक रश्येर गर्दिनूस धन्यवाद मौन पोल्यो अरू